भारत माता की, भारत माता की। सम्मानित मंच, आज इस आबू की पावन धरा पर हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री सम्माननीय नरेंद्र भाई मोदी जी, जो कि पिछली बार इसी स्थान पर आपने जो वादा किया था कि मैं आबू रोड की इस पावन धरा पर आपके इस कार्यक्रम को वापस ऋण सहित चुकाने के लिए मैं आऊँगा। आपका आगमन हमारे इस सिरोही जिले के लिए और इस जोधपुर संभाग के लिए बड़ी खुशी की बात है। आज के इस कार्यक्रम में मंच पर विराजमान सम्मानीय राजेंद्र जी राठौड़ साहब, Rajasthan विधानसभा के नेतागण जो कि बहुत पुराने पूरे हमारी Rajasthan की विधानसभा को जो हैंडल कर रहे हैं, Rajasthan के विधानसभा के हमारे प्रतिपक्ष के नेता, आज के इस कार्यक्रम के मंच पर विराजमान हमारे पूर्व प्रदेश अध्यक्ष सम्माननीय सतीश जी पुनिया साहब, सम्माननीय ओम जी माथुर साहब, मंच पर विराजमान हमारे केंद्रीय मंत्री मेघवाल साहब, कैलाश जी चौधरी साहब, मंच पर विराजमान हमारे प्रदेश के महामंत्री जी सम्माननीय भजनलाल जी शर्मा जी, जो कि पिछले कई समय से आप इस कार्यक्रम को सफल करना करवाने में लगे हैं। हमारे Rajasthan की विधानसभा में विराजमान सहयोगी सम्माननीय नारायण सिंह जी देवल साहब, सम्माननीय समाराम जी ग्रासिया जी, मंच पर विराजमान सम्माननीय पीपी साहब, कार्यक्रम में उपस्थित पूरे इस क्षेत्र के जन सैलाब के रूप में पधारे हुए समस्त हमारे भैया और बहनों, पार्टी के पदाधिकारीगण, जो कि आज इस क्षेत्र के लिए काफ़ी बड़ी खुशी की बात है। हमारे मोदी साहब का पधारना इस क्षेत्र के लिए बहुत बड़ी खुशी की बात है। मैं आज के इस मंच के माध्यम से कहना चाहूँगा कि केंद्र की जो पॉलिसी जो है उसके माध्यम से जो भारत भारत सरकार ने जो काम किए हैं उन कामों को अपन देखने जाएं तो Rajasthan की इस कांग्रेस सरकार आज के समय में कुछ नहीं कर पा रही है। आज सरकार कांग्रेस के समय में ऐसा कोई भी आप काम देख लो जो आप उस काम से आप विफल हो रही है और सरकार मुकर रही है। आप सड़कों के मामले में आप देखने जाओ तो पूरे क्षेत्र के अंदर सारी सड़कें बिखरी हुई है और एक भी काम जो वादा किया था सरकार ने घोषणा पत्र के अंदर जो बताया था वो सरकार ये काम नहीं कर पाई है। आप इस कोई भी काम जो देखो जाओ, शिक्षा के क्षेत्र में देखा जाओ, चिकित्सा के क्षेत्र में देखा जाओ, देखने जाए तो मैं कहता हूं कि जो वादे किए हैं उन सारे वादों से ये सरकार मुखर कर चार साल उन्होंने पाँच साल ये निकाल दिए हैं। ये आने वाले छः महीने के अंदर चुनाव आने वाले हैं, तो इस सरकार ने गांवों गांवों के अंदर ये इन्होंने ये कैंप लगाए हैं और कैंपों के अंदर सारे कर्मचारी जो है ये स्ट्राइक पर बैठे हैं, तो काम कौन करेगा? आपके तहसील कार्यालय यानी कि खाली पड़े हैं, आपके पंचायत समिति खाली पड़ी है, आपके कलेक्टर के अंदर भी आप, आपके स्टाफ का जो कमी है। तो मैं देखना चाहूँगा तो आप सोचें कि कौन काम करेगा। क्षेत्र की जनता त्रस्त है, क्षेत्र की जनता दुखी है और गहलोत साहब अपने आप में मस्त है। तो मैं आज के इस मौके पे मैं मेरी बात को ज़्यादा न कहते हुए, हमारे मंच पर काफ़ी बोलने वाले वक्ता है और प्रधानमंत्री जी का आना हमारे इस क्षेत्र के लिए बहुत खुशी की बात है। आप सब जो इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए पधारे हैं, आप सबका भी मैं कोटि-कोटि आभार, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।